अगर आप ICICI Bank में zero balance account पे खाता खोलना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप देखते रहिए, क्योंकि ये पहले फैसिलिटी नहीं था कि आप जो है ICICI Bank में जो है zero balance पे खाता आप खोल सकते हैं। तो अब जो है ये फैसिलिटी ICICI Bank ने लॉन्च कर दिया है, जो कि आप एक mine saving account खोल सकते हैं, वो भी zero balance पे। और इसके साथ साथ आपको इंटरनेट banking की भी सुविधा मिल जाएगी, तो काफ़ी ज़्यादा बेहतर एकदम अच्छा ऑप्शन है। और इसके और चेकबुक और एटीएम कार्ड आपको बाय पोस्ट के द्वारा जो भी आप एड्रेस यहाँ पे इंटर करेंगे आपका आ जाएगा। तो चलिए कैसे आपको क्या सब प्रोसेस करना पड़ेगा, क्या सब डॉक्यूमेंट लगेगा, तो इस वीडियो में हम जान लेते हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मिथुन कुमार, आप देख रहे हैं MKP good tips channel. अगर आप इस चैनल पे आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें और बगल में जो बेल आइकन है उसे भी आप दबा दें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहेगा। तो चलिए मैं इस वीडियो में आपको इन्फॉर्मेशन देता हूं कि zero balance account ICICI bank में कैसे ओपन कर सकते हैं, वो भी घर बैठे ऑनलाइन।
ICICI Bank में zero balance account पर खाता खोलने के लिए आप इस पेज पे आ जाएंगे और इस पेज का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से क्लिक करके आ सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, यहाँ पे आप zero balance पे अकाउंट ओपन कर सकते हैं। यहाँ पे कोई भी आपको कमिटमेंट नहीं करेगा कि आप दस हज़ार पंद्रह हज़ार रखिए, मेंटेनेंस कीजिए बैलेंस को। आप zero balance पर भी मेंटेनेंस कर सकते हैं अपने खाते को। उसके बाद यहाँ पे एज देखा जाए तो यहाँ से 18 से 35 वर्ष तक आप यहाँ पे खोल सकते हैं। तो चलिए हम आपको जानकारी देते हैं कि कैसे आपको जो है खोलना है खाता। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा अप्लाई now का, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं mine saving account है, इसी में आपको zero balance account का सुविधा मिल जाएगा ओपन करने के लिए। तो यहाँ पे अप्लाई now पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आप अपना यहाँ पे मोबाइल नंबर देंगे जो खाते के साथ लिंक करना चाहते हैं। उसके बाद आप अपना एक ईमेल आईडी देंगे जो इस खाते के साथ आप लिंक करना चाहते हैं। उसके बाद आप यहाँ पे term and condition accept कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे आप पैन नंबर देंगे। उसके बाद ये देने के बाद आप कंटिन्यू बटन पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद आप अपना मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी अभी तुरंत दिए हैं, मोबाइल नंबर पे ही एक ओटीपी जाएगा और ईमेल आईडी पे भी जा सकता है ओटीपी। तो ज़्यादातर चांस रहेगा मोबाइल नंबर पे ही, तो आप मोबाइल नंबर पे ओटीपी गया होगा तो आप यहाँ पे इंटर कर देंगे। उसके बाद कंटिन्यू बटन पे क्लिक कर देंगे। कंटिन्यू बटन पे क्लिक कर देंगे तो क्लिक करने के बाद आपके सामने में देखिए कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। आप अपना आधार नंबर यहाँ पे इंटर करेंगे। उसके बाद आप प्रोसीड पे क्लिक कर देंगे। तो उसके बाद आधार वेरिफिकेशन यूआईडी यानी कि आधार में जो आपका रजिस्टर मोबाइल नंबर है, जो आधार बनाते समय आप जो भी आप नंबर दिए हैं उसमें एक ओटीपी जाएगा। उस ओटीपी को यहाँ पे आपको इंटर करना पड़ेगा और इतने समय तक जो आपको यहाँ पे समय चल रहा है उसके बाद आपको कंटिन्यू बटन पे क्लिक कर देना है। ओटीपी दे चुके हैं, उसके बाद कंटिन्यू बटन पे हम क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे देखिए इंस्टा सेविंग mine account, तो यहाँ पे अगर आप मेरिट हैं तो यहाँ पे सिंगल या मेरिट आप दे सकते हैं वहाँ पे। उसके बाद क्या ऑक्यूपेशन है, आप क्या काम करते हैं वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे आपको पूछा जाता है सोर्स ऑफ इनकम, तो आपका इनकम आने का क्या सोर्स है। तो यहाँ पे बिजनेस भी है, उसके बाद फंड फ्रॉम फैमिली है, आप इनमें से जो भी हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। बाद एग्रीकल्चर आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद आपसे पूछा जाता है एजुकेशन, यहाँ पे पोस्ट ग्रेजुएट है, ग्रेजुएट है, उसके बाद अंडर ग्रेजुएट है, आप जो भी है आप यहाँ पे दे सकते हैं। यहाँ पे आपको पूछा जाता है इनकम रेंज, आप जो भी सालाना इनकम करते हैं, कमाते हैं, वो आपको यहाँ पे दे देना है। तो चलिए हम अप टू फाइव लाख दे देते हैं। उसके बाद कंटिन्यू बटन पे हम क्लिक कर देंगे। तो कंटिन्यू बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आ जाएंगे इस पेज पे। उसके बाद यहाँ पे Debit Card पे जो आपका नाम रहेगा वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद आपको नॉमिनी डिटेल्स आपको देना पड़ेगा यहाँ पे। तो अगर आप आधार कार्ड के जरिए नॉमिनी डिटेल्स देना चाहते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको मदर नेम देना पड़ेगा। तो चलिए हम यहाँ पे मदर नेम दे देते हैं। यहाँ पे नॉमिनी डिटेल्स भी दे सकते हैं। अगर आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको पूछा जाता है अगर आप बिना नॉमिनी डिटेल का भी यहाँ पे इस खाते को खोल सकते हैं। तो यहाँ पे हम नो पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे। तो कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको पूछा जाता है परमानेंट एड्रेस। तो यहाँ पे एड्रेस आप जो भी है यहाँ पे दे देंगे। उसके बाद यहाँ पे और कुछ तो आधार कार्ड से ही एड्रेस ले लिया जाएगा। उसके बाद जो भी स्टेट में आप रहते वो आप यहाँ पे सेलेक्ट करके दे देंगे। उसके बाद सिटी दे देंगे। उसके बाद प्लेस सिटी ऑफ बर्थ, तो यहाँ पे आपका कहाँ जन्म हुआ है वो आप सिटी का नाम यहाँ पे देंगे। कि कम्युनिकेशन एड्रेस और परमानेंट एड्रेस भी सेम है, तो आप येस पे ही क्लिक करके रहने दे सकते हैं। उसके बाद आप कंटिन्यू बटन पे क्लिक कर देंगे। तो कंटिन्यू बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको वेट करना पड़ेगा। उसके बाद जो भी पर्सनल डिटेल है वो आपका आधार से ले लिया जाएगा। जैसा कि मेरे स्क्रीन पे आप देख सकते हैं, मेरा जो है आधार का डिटेल जो यहाँ पे ले लिया है, इसको आप चाहें तो रीड कर सकते हैं। उसके बाद आप कंटिन्यू बटन पे क्लिक कर देंगे। तो कंटिन्यू बटन पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं, देखिए टर्म एंड कंडीशन को आपको एक्सेप्ट कर लेना है। उसके बाद आप कंटिन्यू बटन पे क्लिक कर देंगे। तो क्लिक करने के बाद आपके सामने में देखिए कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। उसके बाद जो आप अभी मोबाइल नंबर दिए हैं उसी में एक ओटीपी आया होगा, वो ओटीपी को यहाँ पे इंटर करना है। उसके बाद आपको कंटिन्यू बटन पे क्लिक कर देना है। करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं देखिए फंड योर अकाउंट, तो यहाँ पे इंटर अमाउंट करने के लिए बोल रहा है। तो यहाँ पे हमको zero balance account ओपन किए हैं, तो चाहे तो हम फंड जमा भी कर सकते हैं, चाहे आप एक हज़ार दो हज़ार जितना हो सके आप जमा कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको जमा नहीं करना है तो यहाँ पे आप स्किप भी कर सकते हैं, यानी कि हटा भी सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पे स्किप कर देते हैं। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कॉन्ग्रेचुलेसन, आपका जो है अकाउंट यहाँ पे खुल चुका है। तो ये रहा आपका अकाउंट नंबर, आप यहाँ पे देख सकते हैं अकाउंट नंबर। उसके बाद यहाँ पे नीचे में आप देख सकते हैं आपका ब्रांच नेम, आप यहाँ पे देख सकते हैं ब्रांच नेम। उसके बाद आपका एफएससी कोड आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे अगर आप वीडियो केवाईसी करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, जैसे कि वीडियो कॉलिंग पे बात होती है उसी तरीके से यहाँ पे आप वीडियो केवाईसी भी कर सकते हैं, फुल वीडियो केवाईसी। तो इसमें आपको क्या करना पड़ेगा, पैन कार्ड आपको दिखाना होगा, एक सिग्नेचर करके आपको दिखाना पड़ेगा। उसके बाद आपका जो है वीडियो केवाईसी हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं नीचे में आपको कुछ इंटरनेट बैंकिंग का यूज़र आईडी यहाँ पे आपको मिल चुका है।
पासवर्ड बनाने के लिए आपको जो है ICICI Bank का जो है ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है, जिसका लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और वहां पे क्लिक करके आप इस पेज पे आ सकते हो।
तो यहाँ पे आपको यूज़र आईडी तो मिल चुका है। उसके बाद आपको यहाँ पे पासवर्ड जनरेट करने के लिए उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं लॉगिन टू इंटरनेट बैंकिंग। तो यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, पासवर्ड के नीचे में एक ऑप्शन है गेट पासवर्ड पे, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। तो क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं क्लिक here to proceed, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। तो क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं आप अपना यूज़र आईडी यहाँ पे इंटर करेंगे। उसके बाद रजिस्टर मोबाइल नंबर यहाँ पे इंटर करेंगे जो अभी आप खाते में रजिस्टर किए हैं। उसके बाद यहाँ पे गो बटन पे क्लिक कर देंगे। तो सबसे पहले आप मोबाइल नंबर ही यहाँ पे इंटर करें, उसके बाद आप यूज़र आईडी यहाँ पे इंटर करें। उसके बाद आप यहाँ पे गो बटन पे आप क्लिक कर देंगे। तो क्लिक करने के बाद आपके सामने में देखिए कुछ इस तरह का इंटरफेस शो होगा। बाद यहाँ पे आपका यूज़र आईडी यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी भेजा जाएगा जो कि आप यहाँ पे इंटर करेंगे। तो चलिए हम यहाँ पे इंटर कर देते हैं। ओटीपी इंटर करने के बाद आप गो बटन पे क्लिक कर देंगे। तो क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका यूज़र आईडी ये रहा। उसके बाद आप जो भी पासवर्ड यहाँ पे सेट करना चाहते हैं बहुत ही इजी तरीके से आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं। उसके बाद न्यू पासवर्ड आप जो भी यहाँ पे आपका मजबूत होना चाहिए पासवर्ड, जैसे कि कुछ अल्फ़ाबेट में होना चाहिए, जैसा कि आप स्क्रीन में देख रहे हैं, कुछ कैपिटल लेटर में होना चाहिए, कुछ न्यूमेरिकल होना चाहिए, कुछ सिंबल होना चाहिए। आप यहाँ पे उसी तरीके से पासवर्ड यहाँ पे बना सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप न्यू पासवर्ड देंगे जो कि स्ट्रॉन्ग हो, जैसा कि यहाँ पे मेरा स्क्रीन पे लिखा गया है पासवर्ड स्ट्रॉन्ग। उसके बाद फिर से कंफर्मेशन के लिए वही पासवर्ड आप इस बॉक्स में इंटर करेंगे। उसके बाद गो वाले बटन पे आप क्लिक कर देंगे। तो क्लिक करने के बाद आपका जो है यहाँ पे congratulation, you have successful ICICI bank internet banking login password. तो यहाँ पे आप जो है अब लॉगिन कर सकते हैं क्योंकि आपका यूज़र आईडी और पासवर्ड मिल चुका है। उसके बाद यहाँ पे लॉगिन करने के लिए आप इस बटन पे क्लिक करेंगे लॉगिन नाउ पे। तो चलिए हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं और क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे यूज़र आईडी यहाँ पे इंटर करेंगे। उसके बाद पासवर्ड यहाँ पे इंटर करेंगे। उसके बाद लॉगिन बटन पे हम क्लिक कर देंगे। पासवर्ड यहाँ पे, उसके बाद पासवर्ड वाले बॉक्स में अभी आपको जो है जो अभी पासवर्ड आप बनाए हैं वही आपको पासवर्ड यहाँ पे इंटर करना पड़ेगा। तो चलिए हम यहाँ पे इंटर कर देते हैं।
उसके बाद अब आपको क्या करना पड़ेगा, आप जो आप पासवर्ड बनाएंगे उससे आप इंटरनेट बैंकिंग यूज कर सकते हैं उसी पासवर्ड से। तो पहले आप सेट किए थे, अब जो आप बनाएंगे उस पासवर्ड से आप इंटरनेट बैंकिंग यूज कर सकते हैं। तो चलिए आप थोड़े बहुत चेंज करके जो है पासवर्ड बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो आप जो भी पासवर्ड रखना चाहते हैं तो आप यहाँ पे रख देंगे। उसके बाद यहाँ पे कंफर्मेशन के लिए फिर से वही पासवर्ड यहाँ पे आपको इंटर करना पड़ेगा। उसके बाद अपडेट वाले यहाँ पे आप क्लिक कर देंगे। तो पासवर्ड देने के बाद आप अपडेट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। तो अपडेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका इंटरनेट बैंकिंग का होम पेज यहाँ पे आपका शो कर जाएगा। तो जैसा कि आप मेरे स्क्रीन पे यहाँ पे देख सकते हैं। अगर आप यहाँ पे व्हाट्सअप बैंकिंग का सुविधा लेना चाहते हैं तो सब्सक्राइब यहाँ पे कर सकते हैं। तो चलिए हम इसको हम आपको जूम करके दिखाते हैं। तो ये रहा ICICI बैंक का इंटरनेट बैंकिंग होम पेज। तो यहीं से आप सारा कुछ मैनेज कर सकते हैं। तो मैं आपको बताया था कि zero balance account पे भी आप ICICI बैंक पे खाता खोल सकते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरा एक भी यहाँ पे रुपया नहीं है। तो यहीं से सारा कुछ आप यहाँ पे मैनेज भी कर सकते हैं। उसके बाद यहीं से आप जो है ब्लॉक एटीएम Debit Card कर सकते हैं, जैसा कि स्क्रीन पे दिखाया गया, हम आपको जूम करके दिखा रहे हैं। यहाँ पे सारा सर्विस हम आपको बता रहे हैं, ब्लॉक एटीएम Debit Card, उसके बाद स्टॉप चेक भी कर सकते हैं, उसके बाद चेंज एड्रेस भी कर सकते हैं, उसके बाद मैनेज Debit Card का जो है लिमिट यहाँ पे कर सकते हैं, उसके बाद चेंज जनरेट पिन भी आप यहाँ पे कर सकते हैं।
सो दोस्तों, आप इसी तरीके से zero balance पे ICICI बैंक में अकाउंट ओपन कर सकते हैं और जो भी आप एड्रेस दिए हैं उसी में आपका जो है चेक बुक और आपका एटीएम जो है बाय एड्रेस यानी कि बाय पोस्ट के द्वारा एड्रेस पे आपका जो है पहुंच जाएगा पंद्रह दिन के अंदर। तो ये आपको इन्फॉर्मेशन काफ़ी अच्छा लगा होगा, तो इस वीडियो को आप शेयर भी कर सकते हैं और आप हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और बगल में जो बेल आइकन है उसे भी आप दबा सकते हैं, आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहेगा। तो दोस्तों आप एक लाइक जरूर कर दीजिए क्योंकि इससे हमें मोटिवेशन मिलती है इंस्टाग्राम पे, तो उसका भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ पे आप हमें फॉलो करके बातचीत कर सकते हैं।